दोस्तो आज की चुमारी क्लास है Employability Skill की है यह जितने भी सवाल है मैं आपको guarantee दे रहा हूं कि आज इसक्लास से आपको एक्जाम में सवाल फसेगा फसेगा क्योंकि यह क्लास है यह फिर्ष्टिर वालों के लिए है आपके देखने को मिल जाएंगे ठीक है चलिए तो पहला सवाथ है मैं जल्दी से स्टार्ट करता हूं उच्चारण को संधर्वित करते हैं एक किसम से आप बोलने का तरीक आपसे पूछ रहा है ना तो उच्चारण के बारे में आपसे पूछा है तो वही मैंने बताया कि उच्चारण किसको संधर्वित करता है तो उप्षन नमबर डिया आंसर आप लोगा सही चला जाएगा ठीक है अगले जो सवाल है कार्डिल नमबर आपसे पूछा है तो कार्डिल नमबर में से अलग कौन सा है ठीक है रोमन आप देख सकते हो यह वाली चुतीन ओ रोमन दि जला जाये का ठीक है चलिए अगले सवाल के और बठते हैं अगले सवाल में क्या को लगया ए सवाल आप लोग के सामने दिया गया और कि निमनिस्तर bahasa को भी कहा जाता है तो ड्यर वो बोलते हैं किसको मशीनी भासा को, option number C is right answer आप लोगा चला जाएगा, C option आप लोगा सही answer इसमें चला जाएगा, ठीक है डियर, option number आप लोगा क्या जाएगा, C option is right answer चला जाएगा, clear है, C option is right answer, अगला सवाल बढ़ते हैं, अगले सवाल में दिया क्या गया है यहां पर देखिए कि किसी कारिय किये जाने वाले करतवी और जिम्मेदारे का लिखित विवरन क्या कहा जाता है किसी कारेयों को आपकर रहे हो तो उसका भीखीत वीवरन को आपसे पूचा है चाहा है कि लखीत वीवरन उसका क्या कहा जाता है किसी कारेयों किये जाने के पूराद तो देखे इसका जो सही आनसर जाना चाहिए वह चाह swag को प्रणाली में होते हैं अच्छा कंप्यूटर पढ़नाली में होते हैं इन्हीं में से आपको दिए गए हैं आपको बताना है इन्हीं में से क्या चीजें प्रणाली में जाइद सी बात है इसमें खतरनाग वाले दे रखें परनाली के बात हुई है तो इसमें हम ऑप्शन के साब से चलेंगे तो आप लोग का क्या जाएगा भी ऑप्शन हाडवेर तथा सौप्ट्वेर इस राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा ठीक है आप सबत्सक्न देने वाले देख पर सही है तो चलिए बड़ते हैं तो ले किले बढ़ते हैं अगला सवाल आप लोग के सामने है यह सवाल तो आपकी बार पूचा भी जाएगा चुका है तो बहुत ज़्यादा important है है ना और सब को भाई साब सब को इसका answer पता होगा कुछ-कुछ हासरी होगे जिसको नहीं पता है लेकिन अधिकतर को answer बिल्कुल पता होगा तो right answer मैं कहा जाओं मैं जाएगा answer option number B के साथ central processing unit है ना जी बिल्कुल central processing unit यानि के CPU की full form आप से एक किसम से यहां पर पूची है तो B option is right answer चला जाएगा B option आप लोगे सही answer मारोगे आप लोग ठीक है तो ध्यान रखना है और इसके साथ साथ मैं आपको बतना चाहता हूँ CPU की full form तो आपको ध्यान रखनी है exam के लिए लेकिन ATM की full form भी भाई बहुत आ रही है ATM की full form आपको ध्यान रखनी है ATM की जो full form होती है वो क्या होती है वोती है automatic tiller machine ठीक है यह आपको ध्यान रखनी है BIS की full form भी आसकती है BIS की full form होती है Bureau of Indian Standard होती है ठीक है तो यह 3-4 जो full form में आपको याद करके जाने है ताकि exam में आपको बहुत ज़्यादा मदद मिल सके ठीक है डियर अगला सवाल है excel में किसी row पंक्ती और column के intersection पर तिशहतन को क्या कहा जाता है तो उसको हम बोलते हैं वह या उसको हम क्या बोलते हैं उसका बोलते हैं cell क्या बोलते हैं cell उसको कहा जाता है option number A is right answer आप लोग का सही answer जाएगा अगले सवाल दिया गया है आपको अगले सवाल आनंद प्राप्त करने के लिए केवल गाना सुनना किसके अंदर गता आता है आपको आनंद प्राप्त करना है आनन जब प्राप्त होता है तो क्या होता है किसम से परसंत दता होती है जायर सी बात है जब कोई आदमी खुस होगा एक बाल पते हैं कोई भी इनसान जब खुस होगा तो सो क्या होती है परसंत में करने consumer listening जो है आप लोग का सही answer जाएगा option number c जो कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर हैं आप पर प्रशान तमों का लिसनिंग जो है आपका राइट आंसर जाएगा ओप्शन इखतरनाक दे रखें जायसी बात है उड़ा सकते हैं आप लोग ओप्शन सही सवालों का अगला सवाल है कि मानव परियासों में सही और गलत के अध्यन को क्या कहा जाता है चलिए बताई ये फटापट से मानव परियासों में सही और गलत के अध्यन को हम क्या बोल सकते हैं option आपको दिये गए हैं और सही answer बताना है आपको तो जल्दी से आप answer कीजे तो ethics उसको हम बोलेंगे क्या dear बोलेंगे उसको हम ethics बोलेंगे तो option देख लो c option है c option is right answer क्या बोलेंगे dear हम बोलेंगे ethics clear है ethics को हमरट answer यहाँ पर चला जाएगा ठीक है चलिए अब अगले सवाल की और हम बढ़ते हैं अगले सवाल में क्या कहा रहा है उधमी का एक किसम से उधमी का तो क्या कहा जाता है तो उधमी तो मैंने आप लोगों को बताई रखा है पहले जो बिजनिसमेन होता है जो स्वैम का रोजगार कर सकता है करता है किसम से जो बिजनिस में होता है किसी ने अपनी दुकान खोलने किसी ने अपनी कमपनी चला रखी है नहीं किसी के नौकरी नहीं करता हूँ यह बोलते हैं, तो option number C, आप लोग का सही answer इसमें चला जाएगा, dear, क्या option जाएगा? Option number C, आप लोग का सही answer चला जाएगा, swim rojgaard, जो अपना rojgaard करे, ठीक है, किसी की नोकरी ना करे, इसको उद्मी बोलते हैं, ठीक है, चलिए अगला सवाल हम बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर पूछा गया है कि कौन सा एक वेब आधाय लेखंकन है तो वेब आधाय लेखंकन इसमें सो जो सही आंसर जाएगा उसको हम बोलते हैं टैली क्या बोलते हैं तो C option आप लोग का सही चला जाएगा option number C answer आप लोग का सही आंसर जाएगा ठीक है कि टैली इसको हम बोलते हैं चलिए अगले सवाल है माल के उत्पादन में लगे उद्मो को किस नाम से जाना जाता है है यह आपको आंसर करना है माल के उत्पादन में लगे उद्मो को किस नाम से जाना जाता है तो dear इसका जो सही आंसर जाना चाहिए वो जाएगा option number V निर्मान उद्मम है ना किस नाम से जाना जाता है V निर्मान उद्मम उद्गम होलता है ठीक है option number जो A option मार रहे हैं आपर बेलिकुल सही answer है ठीक है A option आप लोग का सही answer जाएगा डियर ठीक है clear है अगला सवाल की और बढ़ते हैं कि कम उत्पादक्ता से क्या आपसे पूछा है क्या हो सकता है किसम से जी अगर कम उत्पादक्ता होगी तो क्या होगा नोकरी की शुरक्षा बढ़ेगी कम उत्पादक्ता से गलत बिल्कुल यह तो हो नहीं सकता राजनिती इस्थिरता तो ये भी नहीं आंसर परती व्यक्ति GDP में कमी हाँ ये सिस्टम बन सकता है क्योंकि एक बापती जब उत्पादकता ही कम होगी है ना तो GDP बढ़ेगी या फिर घटेगी तो या इसी बात है GDP तो डाउन जाएगी ही है ना तो बिल्गुल सही है option number C आप भुकंप आप लोग किस से माप होगे है ना भुकंप ये बारे में पूछ लिया गया कि भुकंप जो है किस यंतर से माप आ जाता है भुकंप जो है भईया किस यंतर से माप आ जाता है देखिए option तो इस परकार से आपको दे रखा है निमी वालों ने लेकिन भई हो सकता है language और चेंज करते हैं आपको देखिए अगर आपको हिंदी में देगा तो हिंदी में तो आप लोग उड़ा सकते हैं क्यों क्यों क्योंकि हिंदी में डिरक्ट दे रखा है भूकम सूचक यंतर है ना भूकम सूचक यंतर हिंदी में तो डिरक्ली दे रखा है आप लोग उड़ लेकिन अगर इंगलीस में दे रखा को सिसमोग्राफ क्या बोलते हैं तो यह सिश्टम आपको फिरगे nutr करते तो आपको इंगलीस में भी थ्यान लखना है सिस्मोग्राफ जो होता क्या जिससे भुकम के जो है आने वाले अगर भुकम आ रहा है तो उसके अमना आप सकते हैं ठीक है भुकम के नम क्या होता है अंतर का नाम सिस्मुगराब होता है ठीक है डियर चलिए अगला जो सवाल है उनके परियावरण के संबंद में जीवित चीजों के अध्यान को हम क्या कहते हैं तो यह आप कौन सर बताता है तो पारिस्थितिक जही आप लोग का ब्र चला जाएगा ठीक है चलिए आगला जो सवाल देखते हैं दिया गया है कि नए उप्योगी उत्पादकों में छोड़ी गई सामगरी की पुनेयापूर्ती को क्या कहा जाता है तो उसको हम क्या बोल सकते है डियर ऑप्शन आपके सामने है उसको हम बोलते हैं है ना ऑप्शन अप्शन नमबर A जाएगा है क्या बोलेंगे जी बिलुकुल ऑप्शन नमबर A नहीं जाना चाहिए इसमें क्योंकि A तो अप्सिष्ट परदात है तो भाई या B ही जाएगा सामगरी का पुनेयाचकरन क्योंकि हम क्या कर रहे हैं किसी भी चीज को एक किसम से दुबारा न देखा होगा जो जो पोलेथीन जो पड़ी रहती है तो उनको कोई चूगता रहता है जो बोटल वगएरा आप जो फैंक देते हो पानी पर करके जो प्लास्टिक होती है उनको आप लोग फैंक देते हो तो क्या होता है वो प्लास्टिक होती है वो रिन्योंकर दुबारा फ ILO का विस्तार रूप आपसे पूचा है फुल फॉर्म आपसे पूची गई है ILO की फुल फॉर्म आपसे दिया पूची है तो सही आंसर डियर जो जाएगा यहाँ पर वो जाएगा International Labour Organization Option number जो लोकर एक option मार रहे हैं बिल्गुल सही आंसर है International Labour Organization आप लोकास में सही आंसर चला जाएगा ठीक है चले अब बढ़ते हैं आपके अगले सवाल की और यह है आपका second last question अब फिस्बोन चार्ट को क्या कहा जाता है फिस्बोन चार्ट को क्या कहा जाता है तो DRS को हम बोलते हैं कारण और प्रभाव के आर एक है आप लोका सही आंसर चला जाएगा अगला जो last question है वो है S.E.R.I. किसके लिए है सुलजाना सोर्टिंग आउट आप लोकास में चला जाएगा ठीक है तो यह 20 question थे जो आपके पिछले exam में जो हाले में exam है उसमें पूछे जा चुके हैं और जो exam चल रहे है उनमें भी यह सवाल बन रहे है तो ध्यान से इन सवाल को हलके मत लेना क्योंकि employability skill का आपको थोड़ा सा पोर्शन नीमीन वालन दे रखा है और उसमें से सवाल घिस्पिट के आ रहे है तो यह important है 20 question इनको most important आप लोग मान सकते हो most important ठीक है तो भाईया ख्लास को अगर चाहो तो एक बार दुबारा फिर से देख लेना अगर जरुरत पड़ी तो exam में जाने से पहला क्योंकि employability skill आपके 20 question आएंगे और चो बहुत ही आपको percentage बढ़ा भी सकते हैं घटा भी सकते हैं आज के लितना ही धन्यवाद